नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम SSC GD 2022-23 का Gs का प्रैक्टिस सेट नंबर 20 लेकर आए हैं। दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेट न्यू पैटर्न पर आधारित है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट है। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं आज के अपने प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? दोस्तों, हमारा क्वेश्चन है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? हमारे ऑप्शन है सितार, माइक्रोफोन, डायनमो, विद्युत मोटर। तो दोस्तों, हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डायनमो, ऑप्शन नंबर तीन। दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए किसका यूज किया जाता है? तो डायनमो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और अगर हम दोस्तों सितार की बात करें तो सितार दोस्तों ये जो है ये यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। दोस्तों, सितार जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है, ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। और माइक्रोफोन दोस्तों, तो माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, विद्युत ऊर्जा में बदलता है। और दोस्तों, विद्युत मोटर की अगर हम बात करें तो विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। तो दोस्तों, हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? तो डायनमो। तो उसके बाद अगले क्वेश्चन पर दोस्तों चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार खालसा पंथ के स्थापना दिवस का प्रतीक है? तो इसमें हमारे ऑप्शन है दोस्तों, होला मोहल्ला, लोहड़ी, बैसाखी, गुरु नानक जयंती। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, बैसाखी। दोस्तों, खालसा पंथ के स्थापना दिवस का प्रतीक कौन सा त्यौहार है? तो बैसाखी है। दोस्तों, अगर बैसाखी की बात करें तो सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में, सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में सिखों के दसवें गुरु, दोस्तों सिखों के दसवें गुरु या सिखों के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की। तो खालसा पंथ की स्थापना किसने की? तो दोस्तों सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने। और कब की? तो सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी को। और दोस्तों जिस दिन खालसा पंथ की स्थापना की उस दिन, दिन कौन सा था? तो बैसाखी का दिन था। तो दोस्तों ये जो खालसा पंथ की स्थापना दिवस का प्रतीक कौन सा हो गया? तो बैसाखी का दिन हो गया।
उसके बाद दोस्तों ये जो होला मोहल्ला है ये पंजाब का एक मार्शल आर्ट है। दोस्तों पंजाब का मार्शल आर्ट है ये होला मोहल्ला। और दोस्तों ये लोहड़ी आप लोग जानते हैं कि शीतकालीन संक्रांति के बाद लंबे दिनों के आगमन पर सिख लोगों का ये त्यौहार है दोस्तों। शीतकालीन संक्रांति के बाद लंबे दिनों के आगमन को सिख उत्सव मनाते हैं, सिख लोग इसको मनाते हैं दोस्तों। और गुरु नानक जयंती, तो दोस्तों ये सिखों के पहले प्रथम गुरु हुए दोस्तों, जिन्होंने सिख संप्रदाय की स्थापना की, तो ये उनकी जयंती है दोस्तों, गुरु नानक जयंती। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर तीन, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस के अध्यक्ष चुनाव में सुभाष चंद्र बोस द्वारा गांधी जी के किस उम्मीदवार को पराजित किया गया था? दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ उसमें अध्यक्ष का चुनाव हुआ, उसमें सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के किस उम्मीदवार को पराजित किया था? तो हमारे ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, पट्टाभि सीतारमैया और अबुल कलाम आज़ाद। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कि उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में, दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में कौन सा अधिवेशन था? तो कांग्रेस का त्रिपुरी अधिवेशन था। और दोस्तों इसमें अध्यक्ष के लिए चुनाव हुआ और इसमें गांधी जी के उम्मीदवार कौन थे? तो पट्टाभि सीतारमैया। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? पट्टाभि सीतारमैया। और इनको पराजित करके दोस्तों अध्यक्ष कौन बने? तो सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने दोस्तों पट्टाभि सीतारमैया को पराजित किया और त्रिपुरी अधिवेशन की अध्यक्षता की। और त्रिपुरी अधिवेशन दोस्तों हुआ कब? तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन, पट्टाभि सीतारमैया। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर चार, धर्मट का युद्ध कब हुआ? दोस्तों धर्मट का युद्ध कब हुआ? हमारे ऑप्शन है अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी, मई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी, मार्च सोलह सौ उनसठ ईस्वी, अगस्त सोलह सौ उनसठ ईस्वी। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा कि धर्मट का युद्ध कब हुआ? तो ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा, अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को दोस्तों औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य। दोस्तों औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य धर्मट का युद्ध हुआ। इसमें दोस्तों औरंगजेब विजयी हुआ और दारा शिकोह जो था वो पराजित हुआ। उसके बाद दोस्तों मई सोलह सौ अट्ठावन में, मई सोलह सौ अट्ठावन में सामूगढ़ का युद्ध हुआ। मई सोलह सौ अट्ठावन में सामूगढ़ का युद्ध हुआ, सामूगढ़ का। और ये युद्ध दोस्तों औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य ये भी दोस्तों युद्ध हुआ और इसमें भी दोस्तों औरंगजेब विजयी हुआ और दारा शिकोह पराजित हुआ। उसके बाद दोस्तों मार्च सोलह सौ उनसठ में देवराई घाटी का युद्ध हुआ। कौन सा युद्ध हुआ दोस्तों? तो देवराई घाटी का युद्ध, देवराई घाटी का युद्ध हुआ। और ये युद्ध दोस्तों, ये भी युद्ध औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य हुआ। और दोस्तों इस युद्ध में भी दारा शिकोह पराजित हुआ और औरंगजेब विजयी हुआ। और दोस्तों इसी युद्ध में पराजित होने के बाद इस्लाम की अवहेलना करने के कारण अगस्त सोलह सौ उनसठ ईस्वी को औरंगजेब ने दारा शिकोह की हत्या कर दी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा कि धर्मट का युद्ध कब हुआ? तो अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को। मई सोलह सौ अट्ठावन में दोस्तों कौन सा युद्ध हुआ? तो सामूगढ़ का युद्ध। मार्च सोलह सौ उनसठ में कौन सा युद्ध हुआ? तो देवराई घाटी का युद्ध। और अगस्त सोलह सौ उनसठ में दोस्तों औरंगजेब ने दारा शिकोह की हत्या कर दी। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? दोस्तों वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? हमारे ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, बिहार। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो है दोस्तों वो बिहार में है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर ये जो वाल्मीकि लिखा हुआ है बहुत ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि ये हिंदी की शुद्ध वर्तनी है वाल्मीकि। और ये भी दोस्तों आप SSC GD के एग्जाम में हिंदी में पूछा जा सकता है शुद्ध वर्तनी। तो उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, संक्रमण धातु तत्व है। दोस्तों संक्रमण धातु तत्व है, हमारे ऑप्शन है S block, P block, D block, F block. तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, डी ब्लॉक। दोस्तों ये जो डी ब्लॉक है इसके जो तत्व हैं वो संक्रमण धातु हैं, संक्रमण धातु हैं। और दोस्तों उसके बाद अगर पी ब्लॉक की बात करें तो हीलियम को, हीलियम के परमाणु को छोड़ करके तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह के तत्व जो भी हैं वो पी, पी ब्लॉक के तत्व हैं। दोस्तों हीलियम को छोड़कर, हीलियम को छोड़कर उसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह के तत्व पी ब्लॉक के तत्व होते हैं। उसके बाद दोस्तों एस ब्लॉक के तत्वों की अगर हम बात करें तो इस समूह में दोस्तों एस ब्लॉक में एक और दो के तत्वों को एस ब्लॉक के तत्व कहा जाता है। समूह एक और दो के तत्वों को एस ब्लॉक के तत्व कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों हमारा ये जो एफ ब्लॉक है, एफ ब्लॉक है, इसमें दोस्तों लैंथेनाइट और एक्टेनाइट श्रृंखला के तत्व एफ ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। तो लैंथेनाइट और एक्टेनाइट श्रृंखला के तत्व जो हैं वो एफ ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात हमारा है दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संविधान संशोधन में कौन से दो शब्दों को प्रस्तावना में जोड़ा गया? दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ उसमें इस प्रस्तावना में कौन से दो शब्द जोड़े गए? हमारे ऑप्शन है समाजवादी और पंथ निरपेक्ष, श्रम और कानून, शिक्षा का अधिकार और सूचना का अधिकार, और अर्थव्यवस्था और सामाजिक। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर एक, सामाजिक, समाजवादी और पंथ निरपेक्ष। दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा हमारे प्रस्तावना में कौन-कौन से शब्द जोड़े गए? तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और दोस्तों एक जोड़ा गया था समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, धर्म धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये दोस्तों शब्द जोड़े गए, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये शब्द जोड़े गए। और दोस्तों इसी संविधान संशोधन के द्वारा हमारे संविधान में दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। दस मौलिक कर्तव्यों को भी इसी संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। और दोस्तों ये दो दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए, ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़े गए थे। और ये दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़े गए। और दोस्तों ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन है इसे लघु संविधान भी कहा जाता है, इसे लघु संविधान भी कहा जाता है। तो दोस्तों उसके बाद अगर हम बात करें कि शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, तो ये दोस्तों हमारे मौलिक अधिकारों में अनुच्छेद इक्कीस ए में, इक्कीस ए में इसका वर्णन है। और ये दोस्तों छः से चौदह वर्ष की आयु के लोगों के लिए शिक्षा का अधिकार शामिल किया गया। छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार इसके लिए शामिल किया गया। और ये दोस्तों छियासवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा जोड़ा गया। ये शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? तो छियासवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा, दो हज़ार दो के द्वारा जोड़ा गया। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर आठ, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर किससे संबंधित है? दोस्तों पैसिफिक रिंग ऑफ फायर किससे संबंधित है? हमारे ऑप्शन है तेल के कुएँ में लगी आग, उष्मीय शक्ति संयंत्र, ज्वालामुखी और भूकंप, जंगल की आग। तो इसमें दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, ज्वालामुखी और भूकंप। दोस्तों पैसिफिक रिंग ऑफ फायर किससे संबंधित है? तो ज्वालामुखी और भूकंप। दोस्तों पैसिफिक रिंग ऑफ फायर की अगर हम लोग बात करें तो प्रशांत महासागर के बेसिन में स्थित एक क्षेत्र, दोस्तों प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर के बेसिन में स्थित एक क्षेत्र है। यहाँ बड़ी संख्या में भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोट होते रहते हैं, उसी को दोस्तों पैसिफिक रिंग ऑफ फायर कहते हैं। तो दोस्तों प्रशांत महासागर के बेसिन में स्थित एक क्षेत्र है जहाँ पर बड़ी संख्या में भूकंप और ज्वालामुखी विस्फोट होते रहते हैं और उसी को दोस्तों पैसिफिक रिंग ऑफ फायर कहते हैं। और दोस्तों इसी रिंग पर जापान बसा हुआ है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। फिलिप्स वक्र किस किस के बीच संबंध दिखाता है? दोस्तों फिलिप्स वक्र जो है वो किस किस के बीच संबंध दिखाता है? तो हमारे ऑप्शन है निर्धनता और बेरोजगारी की दर, मुद्रा स्फीति और निर्धनता दर, मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी दर, निर्धनता और विकास दर। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी दर। फिलिप्स वक्र जो है दोस्तों वो किसके बीच संबंध दर्शाता है? तो मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी दर। तो दोस्तों यहाँ पर यह वक्र ऐसे बनता है, ऐसे यहाँ पर बेरोज, यहाँ पर दोस्तों मुद्रा स्फीति होती है और यहाँ पर बेरोजगारी दर, ये ऐसे फिलिप्स वक्र बनता है। उसके बाद दोस्तों अगले, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि सबसे प्राचीन पुराण है। दोस्तों सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? हमारे ऑप्शन है विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण, शिव पुराण, वायु पुराण। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, मत्स्य पुराण। दोस्तों सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? तो ये मत्स्य पुराण है दोस्तों। और अगर बात करें दोस्तों ये मत्स्य पुराण की, तो ये किस वंश से संबंधित है? तो आंध्र सातवाहन वंश। किससे संबंधित है दोस्तों? तो आंध्र सातवाहन, सातवाहन, सात, आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित है दोस्तों ये मत्स्य पुराण। और विष्णु पुराण की बात करें तो दोस्तों ये मौर्य वंश से संबंधित है। ये मौर्य वंश से, विष्णु पुराण पुराण हमारा मौर्य वंश से संबंधित है। और ये वायु पुराण दोस्तों जो है ये गुप्त वंश से, वायु पुराण गुप्त वंश से संबंधित है। तो उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि चरक किस शासक के दरबार का राज्य वैद्य था? दोस्तों चरक किस शासक के दरबार का राज्य वैद्य था? हमारे ऑप्शन है हर्षवर्धन, कनिष्क, बिंबिसार, समुद्रगुप्त। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क। दोस्तों कनिष्क के दरबार का आयुर्वेद का विख्यात ये चरक कनिष्क के दरबार का राजवैद्य था। और ये दोस्तों चरक की पुस्तक का क्या नाम है? तो चरक संहिता। चरक संहिता के लेखक कौन है दोस्तों? तो ये चरक है। चरक संहिता, चरक की पुस्तक का नाम क्या है? तो चरक संहिता है। और दोस्तों ये कनिष्क किस वंश का शासक था? तो ये दोस्तों दोस्तों ये कुषाण वंश का शासक कनिष्क था। कुषाण वंश का शासक कनिष्क, और इसी के दरबार का राजवैद्य था चरक। और अगर हर्षवर्धन की बात करें तो ये दोस्तों पुष्यभूत या वर्धन वंश का शासक था। पुष्यभूत या वर्धन वंश का शासक था। और इसी के दरबार में दोस्तों ह्वेनसांग आया था। चीनी यात्री ह्वेनसांग इसी के दरबार में आया था। किसके दरबार में? तो हर्षवर्धन के दरबार में। दोस्तों ये बिंबिसार की अगर बात करें तो बिंबिसार ये हर्यक वंश का शासक था। हर्यक वंश, हर्यक वंश का शासक दोस्तों बिंबिसार था। और इसका दोस्तों जो राजवैद्य था वो कौन था? तो जीवक। जीवक राजवैद्य दोस्तों ये बिंबिसार के, बिंबिसार का राजवैद्य था जीवक। और ये दोस्तों बिंबिसार हर्यक वंश का शासक था। उसके बाद दोस्तों समुद्रगुप्त की बात करें तो समुद्रगुप्त आप जानते हैं कि गुप्त वंश का महान शासक दोस्तों, गुप्त वंश का महान शासक समुद्रगुप्त का गुप्त था। और दोस्तों इसका दरबारी कवि कौन था? तो हरिसेन। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो हरिसेन था। और इसी ने दोस्तों हरिसेन ने प्रयाग प्रशस्ति लेख की रचना की है। प्रयाग प्रशस्ति लेख की रचना किसने की? तो हरिसेन ने की। और हरिसेन कौन था? तो दोस्तों समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। और समुद्रगुप्त कौन था? तो गुप्त वंश का शासक था दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है कि संविधान के अनुसार कौन सी निधि भारतीय राष्ट्रपति के नियंत्रण में होती है? तो हमारे ऑप्शन है भारत की संचित निधि, भारतीय राज्य की संचित निधि, लोक भविष्य निधि, भारत की आकस्मिक निधि। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारतीय राष्ट्रपति के नियंत्रण में कौन सी निधि होती है? तो भारत की आकस्मिकता निधि होती है। और दोस्तों इसका उल्लेख हमारे संविधान के अनुच्छेद दो में है। हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में भारत की आकस्मिकता निधि का उल्लेख किया गया है। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, भारत की आकस्मिकता निधि। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारा है, हेपेटाइटिस इनमें से किससे संबंधित है? हमारे ऑप्शन है मलेरिया, यकृत में सूजन, टाइफाइड, गुर्दे की विकृति। दोस्तों हेपेटाइटिस जो है ये यकृत में सूजन से संबंधित है। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, यकृत में सूजन। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा है दोस्तों, सितंबर 2022 में, सितंबर 2022 में जारी यूएनडीपी के मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें दोस्तों हमारे ऑप्शन है एक सौ बत्तीसवीं रैंक, एक सौ इकतीसवीं रैंक, एक सौ पैंसठवीं और एक सौ इक्कीसवीं। तो इसमें दोस्तों यूएनडीपी के द्वारा मानव विकास सूचकांक जो जारी किया गया है उसमें भारत की रैंक क्या है? तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, एक सौ बत्तीसवीं रैंक है दोस्तों भारत की। और फर्स्ट रैंक, इसमें फर्स्ट रैंक किसकी है? तो दोस्तों फर्स्ट रैंक स्विट्जरलैंड की, फर्स्ट रैंक स्विट्जरलैंड की और भारत की तो एक सौ बत्तीसवीं रैंक है दोस्तों। उसके बाद अगर बात करें ग्लोबल जेंडर गैप में, ग्लोबल जेंडर गैप दोस्तों इंडेक्स जो 2022 में जारी की गई है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, इसमें दोस्तों भारत की रैंक जो है वो 135 है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में। उसके बाद दोस्तों विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक, विश्व प्रतिस्पर्धात्मक प्रतिस्पर्धात्मक स्पर्धात्मक सूचकांक में भारत की रैंक क्या है दोस्तों? तो सैंतीस। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत की रैंक सैंतीस है दोस्तों। तो हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 132। यूएनडीपी के द्वारा मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक 132 है दोस्तों। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। दोस्तों हमारे चैनल पर current affair, daily current affair की क्लासें चलाई जा रही हैं, आप लोग उस पर, और दोस्तों ये जो सूचकांक की क्लास भी हमारे चैनल पर पड़ी हुई है, आप लोग वहां से देख सकते हैं दोस्तों। एग्जाम में इस सूचकांक से एक क्वेश्चन बनने की पूरे चांस हैं दोस्तों। तो वीडियो को बहुत ध्यान से दोस्तों देखते चलेंगे, आगे भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि एक लाल लिटमस के साथ अभिक्रिया करके नीला हो जाता है। दोस्तों एक लाल लिटमस, लिटमस जो है वो किसके साथ अभिक्रिया करके नीला हो जाता है? हमारे ऑप्शन है क्षार, लवण, अम्ल, जल। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, क्षार। दोस्तों एक लाल लिटमस जो है वो क्षार के साथ, क्षार के साथ अभिक्रिया करके नीला हो जाता है। और दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर अम्ल अम्ल जो है दोस्तों, तो अम्ल का जलीय विलयन जो होता है, अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। और दोस्तों ये लाल लिटमस क्षार के साथ अभिक्रिया करके नीला हो जाता है और अम्ल का जो जलीय विलयन होता है वो नीले लिटमस को लाल कर देता है। और दोस्तों ये अम्ल जो है वो स्वाद में खट्टे होते हैं और ये जल अम्ल जो है वो जल में घुलकर H plus ion देते हैं। अम्ल जल में घुलकर H plus ion देते हैं। और दोस्तों जब हमारे पीएच स्केल का मान सात से कम होता है तो अम्लीय का ये सूचक होता है और जब सात से अधिक होता है तो ये क्षारीयता का सूचक होता है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, अट्ठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा को प्रतिबंधित करने में किसका अहम योगदान था? दोस्तों अट्ठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को प्रतिबंधित करवाने में किसका अहम योगदान था? हमारे ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ज्योतिबा फुले, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय दोस्तों सती प्रथा को प्रतिबंधित करने में दोस्तों इनका अहम योगदान रहा। और उसके बाद अगर स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें तो दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की स्थापना अट्ठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में की। अट्ठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने दोस्तों आर्य समाज की स्थापना की। दोस्तों ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले की बात करें तो इन्होंने बालिका विद्यालय की स्थापना अट्ठारह सौ इक्यावन में की। बालिका विद्यालय की स्थापना ज्योतिबा फुले ने अट्ठारह सौ इक्यावन में की। तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, राजा राम मोहन राय। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सत्रह, कुडियाट्टम राज्य में एक पारंपरिक प्रदर्शन कला के रूप में है। दोस्तों ये कुडियाट्टम जो है वो किस राज्य में एक पारंपरिक प्रदर्शन कला के रूप में है? हमारे ऑप्शन है तमिलनाडु, उड़ीसा, कर्नाटक, केरल। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, केरल। केरल में दोस्तों कुडियाट्टम एक पारंपरिक प्रदर्शन कला है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह हमारा है कि विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हमारे ऑप्शन है दूध, सेब, नींबू, अनाज। तो इसमें दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? नींबू। ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। विटामिन सी जो है दोस्तों वो नींबू में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और विटामिन सी का दोस्तों अगर हम रासायनिक नाम की बात करें तो इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमारा है, एक्सरसाइज लामितीय 2022 किन दो राष्ट्रों के बीच आयोजित किया जाता है? दोस्तों ये जो एक्सरसाइज लामितीय 2022 है ये किन दो राष्ट्रों के बीच आयोजित किया जाता है? हमारे ऑप्शन है भारत और Mauritius, Bharat Seychelles, Bharat Maldives, Bharat Indonesia. तो इसमें दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, भारत सेशल्स। दोस्तों एक्सरसाइज लामितीय जो है वो भारत और सेशल्स के मध्य आयोजित की जाती है। और दोस्तों ये जो हमारे युद्ध अभ्यास हैं, इनका भी दोस्तों एक वीडियो हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है, आप लोग जाकर उस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, क्योंकि इससे भी दोस्तों क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांस हैं। उसके बाद दोस्तों आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में कौन हैती देश की राजधानी है? निम्नलिखित में से कौन हैती देश की राजधानी है? हमारे ऑप्शन है Nassau, Havana, Port au Prince, Paramaribo. तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा कि हैती देश की राजधानी क्या है? तो ऑप्शन नंबर 3 सही हो जाएगा, पोर्ट ओ प्रिंस जो है वो दोस्तों हैती देश की राजधानी है। और अगर नसाऊ की बात करें तो ये दोस्तों बहामा देश की राजधानी है, बहामा देश की राजधानी नसाऊ है दोस्तों। और हवाना जो है दोस्तों वो क्यूबा देश की राजधानी है, क्यूबा देश की राजधानी दोस्तों हवाना है। और परामारिबो दोस्तों ये जो है ये सूरीनाम की है, ये सूरीनाम की राजधानी है दोस्तों परामारिबो। तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि हैती देश की राजधानी क्या है? तो पोर्ट ओ प्रिंस। और नसाऊ ये दोस्तों बहामा की राजधानी है, हवाना दोस्तों ये क्यूबा देश की राजधानी है और परामारिबो दोस्तों ये सूरीनाम की है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और आपको अगर दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।